हेलो दोस्तों, मैं रोहित शुक्ला एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं इस CSIR NET mathematical science की लेक्चर सीरीज में। आज हमारा जो चल रहा है abstract algebra का lecture 2 है। देखिए आज हमें कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स के ऊपर बात करनी है, जैसे कि ग्रुप क्या होता है, अबेलियन ग्रुप क्या होता है, है ना, अबेलियन ग्रुप, कम्यूटेटिव ग्रुप क्या होता है, या फिर आप अब जैसे कि मॉड्यूल क्या होता है, नहीं, सारी चीज़ें अपन आज ही देखेंगे। और ले लीजिए, मान लीजिए ग्रुपॉइड, ग्रुपॉइड क्या होता है, बाइनरी अलजेब्रा क्या होता है ना, इसको भी देखेंगे कि बाइनरी अलजेब्रा है ना, या फिर बाइनरी अलजेब्रा सेट भी कहा जाता है इसे ना, या फिर क्वासी ग्रुप, ये क्या होता है क्वासी ग्रुप। अगला हम ले लेंगे मान लीजिए सेमी ग्रुप, इसको भी ले लेंगे आज ही के लेक्चर में कि सेमी ग्रुप क्या होता है ना, या फिर डेमी ग्रुप, ये क्या होता है डेमी ग्रुप। और एट लास्ट अपन आज मोनोइड पे ख़त्म करेंगे, है ना। तो ये सभी ग्रुप्स को अपन देखेंगे क्या होता है। लेकिन इन सभी ग्रुप्स को जानने से पहले हमें जो सबसे पहली चीज़ जाननी है वो ये कि एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या होता है। एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, हाँ, तो देखिए एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर की डेफिनेशन लिख देता हूँ मैं आप लोगों को। क्या होगी एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर की डेफिनेशन कि the structures which are used in algebra are called algebraic structures, है ना। ऐसे स्ट्रक्चर्स जो कि अलजेब्रा में यूज्ड होते हैं उन्हीं को क्या कहा जाता है, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर्स कहा जाता है। या फिर इसको हम दूसरे वे में देख सकते हैं, एक और इसकी डेफिनेशन होती है। क्या होती है इसकी डेफिनेशन कि माना आपने a non empty set, a non-empty set G equipped with one or one or more binary operations, binary operations are called algebraic structures। इन्हें भी algebraic structures कहा जाता है, है ना। अब ऊपर वाली डेफिनेशन तो फिर भी ठीक है, दूसरी वाली डेफिनेशन आपको ज़्यादा क्लियर होनी चाहिए कि एक सेट होना चाहिए और उस सेट में आपके पास कम से कम एक, मिनिमम एक बाइनरी ऑपरेशन होना चाहिए। तो उस सेट को हम क्या कहेंगे? अच्छा, बाइनरी ऑपरेशन कहने का मतलब क्या है, पहला लेक्चर आप देख चुके होंगे कि वो ऑपरेशन जिसके लिए उस सेट के किन्हीं भी दो एलिमेंट्स को आपस में ऑपरेट करो, जो रिजल्ट आएगा वो भी उसी सेट का होगा। तो ये डेफिनेशन हमारे लिए ज़्यादा काम की है कि एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या होता है ना। बाइनरी ऑपरेशंस के लिए मैं आपको पिछले लेक्चर में बता चुका हूँ, फिर भी मैं लिख देता हूँ कि to denote the binary operation, B O लिख दे रहे हैं ना, to denote the binary operation we use the following symbols. हम कौन कौन से सिंबल्स यूज करते हैं आपको अच्छे से पता होगा। जैसे कि आपने ले लिया मान लीजिए प्लस, डॉट, माइनस, डिवीज़न ना, ये स्टार ना, या फिर ये डिस्क्रीट मैथमेटिक्स वाले यूनियन, इंटरसेक्शन है ना, या फिर ये आपका लीनियर स्पेस वाले, इस तरह के जो भी हम यूज़ कर रहे हैं ये सारे के सारे क्या कहलाते हैं, बाइनरी ऑपरेशन कहलाते हैं। अब रही बात एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर की, तो आप एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को एज अ एग्जांपल देख सकते हो। जैसे कि मान लो एक कोई सेट जी है, उसमें ऑपरेशन है ओ, और ये मैंने ऐसे रख दिया। तो देखो ये तो आप बोलते थे सर कि आपने पिछले लेक्चर में बताया था बाइनरी ऑपरेशन है। अरे हाँ, मैंने बताया था कि इस सेट के लिए ये जो ओ है वो बाइनरी ऑपरेशन है, तो उसको लिखने का तरीका आप देख पा रहे होंगे कि है ना, जो सेट है जिसके लिए बाइनरी ऑपरेशन ऑलरेडी डिफाइंड है उसको मैंने इस डब्बे के अंदर डाल दिया है। तो ये जो आपको एक फिल्म नजर आ रही है, जो आपको ये दिख रहा है, इसी चीज को तो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर कहा जाता है अलजेब्रा में। इसी चीज को क्या कहा जाता है, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। यानी कि आप बोल सकते हो कि अच्छा सर आप रिप्रेजेंटेशन की बात कर रहे हैं कि बाइनरी ऑपरेशन उस सेट के साथ लिखने के तरीके को ही एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर कहा जाता है। हाँ बिल्कुल, हाँ इसी को एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर कहा जाता है। क्या एक ही है ना, कोई सा भी आप सेट ले लो, जैसे मान लीजिए मैंने जी वन लिया और इस बार इसमें बाइनरी ऑपरेशन स्टार लगा दिया और इसको सिलेंड्रिकल ब्रैकेट में डाल दिया, ये भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर होगा ना। या फिर जरूरी नहीं कि एक ही आप लो कि आप एक ही ऑपरेशन ले रहे हो, आप एक से भी ज़्यादा ले सकते हो। हमारी डेफिनेशन में भी हमने लिखा है कि विथ वन और मोर बाइनरी ऑपरेशन। तो मान लीजिए आपने यहाँ पे ले लिया एक स्टार ले लिया, प्लस ले लिया, यूनियन है ना, है ना, सॉरी इंटरसेक्शन यूनियन, और इसको सेट में डाल दिया ना, ये आपने इतने सारे बाइनरी ऑपरेशन ले लिए सिर्फ उसी सेट के लिए। उस सेट के सभी लोग ये ऑपरेशन सेटिस्फाई कर रहे हैं, दो एलिमेंट्स को ऑपरेट कर रहे हैं स्टार लगा के, तो जो रिजल्ट आ रहा है वो भी उसी सेट का होगा। तो ये सारे के सारे क्या होंगे आपके एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर होंगे। यानी कि सर जो आपने पिछले लेक्चर्स में मुझे बताए थे कि जो एन है नेचुरल नंबर्स का सेट है, वो प्लस के रिस्पेक्ट में बाइनरी ऑपरेशन होता है, प्लस इसके लिए बाइनरी ऑपरेशन है, क्योंकि किन्हीं भी दो नेचुरल नंबर्स को उठाओ जो रिजल्ट आएगा वो एक नेचुरल नंबर के सेट से आएगा। तो इसको हम कैसे लिख देते थे, ये हमने पिछले लेक्चर में बात करी थी। तो जी हाँ, n प्लस एक बाइनरी ऑपरेशन तो है ही, साथ में n प्लस को ही हम पूरे को मिला के कंबाइंडली क्या कहते हैं, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर कहते हैं। तो आप इसको i प्लस भी हमारे लिए क्या होगा, एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर होगा, Q प्लस भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, R प्लस भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, C प्लस भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर होगा। उसी तरीके से माइनस साइन के साथ I माइनस भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है, है ना। याद रखना एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है, आप इनमें से किसी को मत लीजिएगा, अभी हम देखेंगे, अब इनको भी हम छांटेंगे कि है ना इनमें से कौन ग्रुप होगा, कौन एबेलियन होगा, कौन मॉड्यूल होगा, कौन बाइनरी अलजेब्रा होगा। अभी इसमें से भी ये बटेंगे। अभी ये सब सिर्फ क्या है, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। इनको बनाना है यदि हमें कि है ना ये किसमें फिट होंगे, तो उसके लिए हमें पहले इनकी प्रॉपर्टीज देखनी होगी, तो अभी हम देखेंगे। हाँ, तो आई प्लस हो गया, आई माइनस हो गया, सॉरी, है ना, क्यू माइनस, ये भी एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है, आर माइनस, सी माइनस, ये सब एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है। उसी तरीके से मल्टीप्लिकेशन वाले जो हमने बनाए थे, एन डॉट, है ना, I dot, Q dot, ये सब एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर्स ही हैं जो हमने लास्ट क्लास में पढ़े थे। उसी तरीके से डिवीजन वाले ले लीजिए, डिवीजन वाले हम क्या से लेंगे, लेकिन क्यू में से हमें क्या माइनस करना है, जीरो, याद रहे नॉन जीरो नंबर है ना, और इसमें क्या लगा दो आप, डिवीजन ऑपरेशन। उसी तरीके से रियल नंबर के सेट में से क्या माइनस करना है, जीरो, और अब आप डिवाइड ऑपरेशन लगा सकते हो। उसी तरीके से कॉम्प्लेक्स नंबर में से भी जीरो को पहले हटाएं और अब यहाँ पे आप डिवाइड वाला ऑपरेशन लगाएं। तो ये सारे के सारे क्या होंगे, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर्स होंगे। होप सो आपको इतना समझ में आ रहा होगा कि ये एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर असल में है क्या। हाँ, ये एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा, है ना। तो ये था आपका क्या, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर्स। अब आप बोलेंगे सर क्या कोई ऐसा सेट है जिसको हम जानते हैं, जैसे आपने बताया कि सर एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर में एक से ज़्यादा बाइनरी ऑपरेशन हो सकते हैं। हाँ बिल्कुल है। जैसे मैं आपसे बात करूं कि आपने देखा होगा एडिशन और multiplication are both binary operation for real number set. Real number set के लिए ये दोनों ही क्या है, बाइनरी ऑपरेशन है। यानी कि आप इसे ऐसा लिख सकते हो कि रियल नंबर का सेट बनाया, एक बार प्लस लगाया कॉमा डॉट, तो जी हाँ ये एक क्या है, एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर है with two binary operation addition and multiplication. आप आगे पढ़ेंगे भी, हमारा नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि फील्ड क्या होता है, तो फील्ड भी एडिशन और मल्टीप्लिकेशन दोनों को एट अ टाइम लेके चल रहा होता है, तो वहां पे बात करेंगे। यहाँ पे आपको बस इतना जानना है कि आर प्लस डॉट है ना, देख सकते हैं अपन कि ये हमारे लिए कैसा है, एक एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर। ठीक, अब बात करें हमारी पहली डेफिनेशन की, ग्रुप। हमें जितना प्रिपेयर करना था उतना हो गया। अब हम पहली डेफिनेशन क्या देखने वाले हैं कि ग्रुप क्या होता है। तो देखिए ग्रुप की डेफिनेशन, तो an algebraic structure G O ना, कोई भी एक सेट है और उसमें कोई भी एक ऑपरेशन ओ है, वो जब हम देखेंगे, जैसे हम नेचुरल नंबर्स के लिए चेक करेंगे तो यहाँ पे एन आ जाएगा, और प्लस ऑपरेशन के लिए चेक कर रहे होंगे तो यहाँ प्लस आ जाएगा, नेचुरल नंबर्स के सेट के लिए माइनस चेक कर रहे होंगे तो यहाँ एन माइनस लिखा आएगा। तो चेक करने पे जी की जगह वो पर्टिकुलर सेट आता जाएगा और ऑपरेशन की जगह वो पर्टिकुलर ऑपरेशन आता जाएगा जो आप अप्लाई करके चेक कर रहे हो कि whether the given set is an group और अबेलियन ग्रुप और अ group और a module and so on, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें देखना है। तो अभी हम क्या देख रहे हैं, ग्रुप की डेफिनेशन। तो ग्रुप की डेफिनेशन क्या होती है कि an algebraic structure G O, तो यहाँ पे ऐसे लिख भी दें आप कि वेयर, है ना, लिखने का तरीका तो आना चाहिए, where G is an non empty set, G क्या है, एक नॉन एम्प्टी सेट है, and O is a binary operation defined over the set G, then G is called group, तो G को ग्रुप कहा जाएगा if binary operation O satisfies the following postulates। यदि बाइनरी ऑपरेशन कुछ पोस्टुलेट्स है ना, कुछ प्रॉपर्टीज को है ना, इन्हें ग्रुप एक्सियम भी कहा जाता है, मैं लिख देता हूँ पोस्टुलेट, यानी कि क्योंकि हम ग्रुप के बारे में पढ़ रहे हैं, ग्रुप की डेफिनेशन देख रहे हैं, तो इन्हें ग्रुप एक्सियम्स भी कहा जाता है, है ना। सेटिस्फाइज दी फॉलोइंग प्रॉपर्टी, जिन्हें हम क्या कहते हैं, ग्रुप एक्सियम। यदि आपका ये जो सेट आपने लिया है, जी सेट आपने जो भी लिया है, और आपने जो भी बाइनरी ऑपरेशन लिया हो, प्लस माइनस एंड स्टार जो भी आपने लिया है, तो वो बाइनरी ऑपरेशन डिसाइड करेगा कि जो <clears throat> जो दिया हुआ सेट है वो ग्रुप होगा कि नहीं। कहने का मतलब ये, ये जो आप बाइनरी ऑपरेशन जो भी लोगे वो कुछ प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर रहा होगा। किस तरह की प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई कर रहा होगा, तो पहली प्रॉपर्टी को लिख रहे हैं, क्योंकि ग्रुप की प्रॉपर्टी तो जी वन करके लिख रहे हैं ना, जी वन। तो जी वन क्या है आपका, पहली प्रॉपर्टी है आपका क्लोजर एक्सियम, है ना, क्लोजर पोस्टुलेट बोल लो, क्लोजर प्रॉपर्टी बोल लो, जो भी आपको सही लगे, क्लोजर एक्सियम। तो क्लोजर एक्सियम हमसे क्या कहता है कि वो सभी ऑर्डर्ड पेयर के एलिमेंट्स जो कि जी से लिए गए हैं, जी क्रॉस जी से लिए गए हैं, है ना, तो ये ऑर्डर्ड पेयर यदि जी में है तो क्लोजर एक्सियम आपसे ये कहता है कि वो वाला ऑपरेशन जिससे आप इसे ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हो, इस सेट को ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हो, जो भी ऑपरेशन के बेसिस पे आप कर रहे हो, तो ऑपरेट करने के बाद जो रिजल्ट आएगा वो भी उसी सेट का होगा ही होगा। तो आप बोलेंगे सर ये तो कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है कि सर ये पिछले लेक्चर में, जी हाँ, तो क्लोजर एक्सियम असल में और कुछ नहीं बाइनरी ऑपरेशन ही है, ये बाइनरी ऑपरेशन की डेफिनेशन ही है, है ना। तो जी हाँ, बोलोगे सर कि ऑलमोस्ट यदि आप इनमें से कोई से भी प्रूफ करेंगे तो आप इतना समझ गए होंगे कि पहला एक्सियम जो होगा वो तो सबके लिए कॉमन होगा, क्योंकि पहली बात तो उन्हें बाइनरी ऑपरेशन होना कंपलसरी है, तब तो हम बात करेंगे कि वो ग्रुप होगा, अबेलियन ग्रुप होगा या जो भी होगा। तो सबसे पहली चीज तो क्लोजर एक्सियम प्रूफ होना ही चाहिए। यदि क्लोजर एक्सियम प्रूफ हो जाएगा उसके बाद हम दूसरी देखते हैं प्रॉपर्टी कौन सी, जी टू। फिर से क्लोजर एक्सियम क्या कहता है कि जी में से कोई भी दो एलिमेंट लो, अब जी से दो एलिमेंट लिए तो जाहिर सी बात है उसी के एलिमेंट है। अब इनमें आप वो ऑपरेशन लगाओ जिससे आप उस सेट को क्या प्रूव करना चाह रहे हैं, ग्रुप। तो ऑपरेशन लगाने के बाद भी जो रिजल्ट आएगा, जो भी नंबर आएगा, वो भी उसी सेट के अंदर होना चाहिए। जैसे वन प्लस टू किया है ना, वन भी एक नेचुरल नंबर था, टू भी एक नेचुरल नंबर था, वन प्लस टू करेंगे थ्री आएगा, थ्री भी कहाँ का होगा, नेचुरल नंबर का होगा। तो हम बोलेंगे कि प्लस क्या है, एक क्लोजर प्रॉपर्टी को मेंटेन करके चल रहा है उस सेट के लिए। अगली प्रॉपर्टी क्या है आपकी, जी टू, जिसको कहा जाता है एसोसिएटिविटी, है ना, एसोसिएटिविटी एक्सियम। अब इसमें क्या होता है, ये बिल्कुल उसी तरह यहाँ पे आप दो एलिमेंट्स को लेके चलते थे, अब आप उस पर्टिकुलर सेट के तीन एलिमेंट्स को लेंगे, है ना, कोई से भी तीन एलिमेंट, इसीलिए फॉर ऑल लगाया जाता है, इसे फॉर ऑल या फॉर एवरी, है ना, ये ऐसे पढ़ा जाता है। तो ए बी एंड सी तीनों आपने किस सेट से लिए हैं, जी से। यदि वो तीनों एलिमेंट उस सेट से हैं तो इसका मतलब एसोसिएटिविटी आपको क्या कहती है कि जब आप बी और सी को पहले ऑपरेट करो उसके बाद ए को ऑपरेट करो, ये किसके बराबर आएगा कि आप ए और बी को पहले ऑपरेट करो उसके बाद सी को ऑपरेट करो। तो ये दोनों साइड से क्या आएगा, प्रूफ्ड आएगा, बराबर आएगा। याद रखिएगा, पहले A B C, A B C तीनों को साथ में लिया, पर पहले बी और सी को आपस में ऑपरेट किया उस बाइनरी, बाइनरी ऑपरेशन से, उसके बाद ए को ऑपरेट किया, और यहाँ पे पहले ए और बी को ऑपरेट किया, उसके बाद किसको ऑपरेट किया है, सी को ऑपरेट किया। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आएगा कि this is known as associativity. तीसरा आपका क्या आएगा, देखिए तीसरा आपका आएगा एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी। उस सेट को जिसको आप ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हैं उसके अंदर उस बाइनरी ऑपरेशन से रिलेटेड कौन सा एलिमेंट मौजूद होना चाहिए, आइडेंटिटी एलिमेंट मौजूद होना चाहिए। कहने का मतलब ये, पहले देखो इसको लिख देता हूं, कैसे लिखेंगे कि देयर एग्जिस्ट, इसको क्या पढ़ा जाता है, देयर एग्जिस्ट, है ना, there exist, there exist an element E. हमने आइडेंटिटी एलिमेंट को किससे दर्शा दिया अभी, स्मॉल ई से। ई इन जी यानी कि उस सेट के लिए ये ई होगा कुछ इस प्रकार कि ये जो आइडेंटिटी एलिमेंट होगा वो इस ग्रुप के, इस जिसको आप ग्रुप प्रूव करना चाह रहे हो, इस सेट के किसी भी एलिमेंट के साथ जब ऑपरेट करेगा तो बदले में वही एलिमेंट आ जाएगा। कहने का मतलब ये कि आपने ले लिया ई ऑपरेशन ए, और ए किसका सेट, किस का एलिमेंट है, जी का एलिमेंट है। तो जैसे ही ई और ए आपस में ऑपरेट करेंगे, है ना, या फिर आप इसको अपोजिट भी लिख सकते हैं कि आपने ए में ई को ऑपरेट किया, बदले में जो रिजल्ट आएगा वो ए ही होगा, जहां पे जो ए है वो किसका एलिमेंट है, जी का एलिमेंट है। कहने का मतलब ये कि जब आप ई को लेफ्ट साइड से ऑपरेट करो या फिर ई को राइट साइड से ऑपरेट करो, ऑपरेट करने पे जो आंसर आएगा वो वही एलिमेंट आ जाएगा जिसके साथ आप ई को ऑपरेट कर रहे थे। जैसे आपने देखा होगा, मान लीजिए मेरा एक सेट है, कोई भी नेचुरल नंबर का सेट है, ठीक है ना, नेचुरल नंबर या फिर होल नंबर्स का सेट है, ठीक है ना, होल नंबर्स का सेट है। यदि होल नंबर्स का सेट है तो होल नंबर्स कहां से कहां तक शुरू होते हैं, जीरो डॉट डॉट, है ना, zero one two three and dot dot so on infinite तक जाते हैं। अब यदि होल नंबर्स लिया है तो मैंने बोला इसका एक कोई भी एलिमेंट उठा लो, मैंने उठा लिया टू, ठीक। तो इस होल नंबर के सेट में एक ऐसा आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए जिसको मैं इस नंबर के साथ ऑपरेट करूं तो बदले में यही आ जाए, तो आपको दिख रहा होगा कौन, जीरो। यानी कि मैं जब टू प्लस जीरो करूंगा तो आंसर क्या आएगा, टू। उसी तरीके से मैं जीरो प्लस टू करूंगा तो भी आंसर क्या आएगा, टू। यानी कि जो जीरो है, जो जीरो है ये हमारे लिए किसका रोल निभा रहा है, ई का रोल निभा रहा है। ई यानी आइडेंटिटी एलिमेंट, यानी कि ये जिस चीज को आप ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हैं तो उसकी खासियत ये होनी चाहिए कि उस सेट के अंदर आइडेंटिटी एलिमेंट मौजूद होना चाहिए जो कि उस ग्रुप के किसी भी मेंबर के साथ जब ऑपरेट किया जाए तो बदले में वही एलिमेंट आ जाए। तो इस बात का ध्यान रखें, है ना। यहाँ पे कुछ बातें और मैं लिख देता हूं आइडेंटिटी एलिमेंट के बारे में, कभी-कभी जिक्र हो जाता है। तो देखिए यदि आप बात करते हैं इसकी ई की, तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूं कि यदि इफ ई ऑपरेशन ए, यानी कि ई किससे ऑपरेट हो रहा है, ए से, किस साइड से ऑपरेट हो रहा है, लेफ्ट साइड से ऑपरेट हो रहा है, तो आंसर तो ए ही आएगा। लेकिन हम क्या बोलेंगे ये कि E is left identity, E क्या होगी, लेफ्ट आइडेंटिटी कहलाएगी। ऐसे में यदि, यदि आपके उस ए में जो ई ऑपरेट हो रहा है वो राइट साइड से ऑपरेट हो रहा है तो आंसर तो ए ही आएगा, लेकिन हम वहां पे ई को क्या बोलेंगे, E is right identity. E हमारी क्या कहलाएगी, राइट आइडेंटिटी कहलाएगी। तो इतना मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा कि ये क्या है। अगली प्रॉपर्टी, अगली प्रॉपर्टी होती है जी फोर, है ना। अब जी फोर क्या है, तो जैसे ही एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी एलिमेंट है उसी तरीके से होगा आपका existence of inverse, existence of inverse. अब ये क्या चीज है भैया, एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स? तो आप जिस सेट को ग्रुप प्रूफ करने वाले हैं तो वहां पे क्या होगा कि किसी भी एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट की बात कर रहा हूं जिसको आप ग्रुप प्रूफ करना चाह रहे हैं, कोई भी एक ऐसा एलिमेंट जो कि जी में मौजूद है, then there exist an element या फिर there exist an inverse of an element, वहां पे इनवर्स ऑफ एन एलिमेंट भी एग्जिस्ट करेगा, जिसको अपन ले लेते हैं ए इनवर्स। किसमें होगा, वो भी उसी सेट में होना चाहिए। यदि ग्रुप उसको होना है, ग्रुप यदि आपको उस सेट को प्रूव करना है तो यदि उस सेट के अंदर ए है तो ए का इनवर्स भी उस सेट के अंदर मौजूद होना चाहिए। अब और वो भी किस तरीके से मौजूद होगा कि जैसे आप इन दोनों को आपस में ऑपरेट करोगे, यानी कि आप ए को किससे ऑपरेट करोगे, ए इनवर्स से, तो आप जानते हो आंसर क्या आ जाएगा, वो आइडेंटिटी एलिमेंट जो आपको यहां पे मिला था, कौन से नंबर की प्रॉपर्टी पे, थर्ड नंबर की प्रॉपर्टी पे। तो ये चारों कंडीशंस, ये चारों एक्सियम्स जो प्रूव करेगा, इन्हें चारों का एक्सियम्स कहा जाएगा कि क्लोजर एक्सियम, एसोसिएटिविटी, है ना, existence of identity and existence of inverse, जो ये बात प्रूफ करेगा, है ना, ये मिटा दें आप, जो ये बात प्रूफ करेगा तो हम क्या बोलेंगे कि वो पर्टिकुलर सेट, वो पर्टिकुलर सेट जी उस ऑपरेशन ओ, क्योंकि ओ नहीं ये चारों ऑपरेशन प्रूफ किए हैं, इस चीज को हम बोलेंगे कि इज आ ग्रुप। हम क्या बोल देंगे इस सेट को अब ग्रुप। एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर तो था ही, लेकिन एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को यदि ये चारों कंडीशन सेटिस्फाई करता है कोई भी एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर, तो वो एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या बन जाता है, एल्जेब्रा में ग्रुप कहलाता है। मेरे ख्याल से आपको इतनी बात समझ में आई होगी। अच्छा, ग्रुप समझ में आ गया है तो आप समझ गए होंगे कि ऐसे बहुत से एग्जाम्पल है जो ग्रुप्स होते हैं, जैसे कि सेट ऑफ इंटीजर्स है ना। सेट ऑफ इंटीजर्स की यदि मैं बात करूं तो आप देखोगे एडिशन के रिस्पेक्ट में वो क्या होता है, एक ग्रुप कहलाता है। अपन करेंगे, एग्जांपल्स करेंगे। अच्छा, तो मेरे ख्याल से ग्रुप सबको समझ में आ गया होगा ग्रुप क्या होता है। अगली डेफिनेशन हमारी क्या है, एबिलियन ग्रुप की। तो देखिए पेन चेंज कर देते हैं, अबेलियन ग्रुप। अब ये अबेलियन ग्रुप क्या होता है, अबेलियन ग्रुप, तो देखिए अबेलियन ग्रुप प्रूफ होने के लिए सबसे पहले तो आप नाम में देख पा रहे होंगे अबेलियन ग्रुप, तो उसको पहले क्या होना पड़ेगा, उसको सबसे पहले ग्रुप तो होना पड़ेगा। हालांकि ऐसा सब पे लागू नहीं होगा, सब पे ऐसी बात लागू नहीं होगी, मैं सिर्फ इस चीज के लिए बता रहा हूं कि यदि उसे अबेलियन ग्रुप बनना है तो सबसे पहले उसको क्या बनना पड़ेगा, एक ग्रुप तो बनना पड़ेगा। यानी कि आप इसके लिए ये लिख सकते हो कि the group G is said to be abelian group if in addition to in addition to four group axioms, है ना, कौन कौन से फोर ग्रुप एक्सियम कौन से थे, G one, G two, G three and G four, the set, है ना, ये the set G also satisfies commutativity. उसे और क्या प्रूफ करना होगा साथ में, कम्यूटेटिविटी। कहने का मतलब यह है कि यदि आप किसी ग्रुप को क्या बोलना चाह रहे हैं कि वो कैसा ग्रुप है, एक अबेलियन ग्रुप है, तो उसको सबसे पहले ग्रुप की चार प्रॉपर्टीज को तो सेटिस्फाई करना ही होगा, साथ में एक प्रॉपर्टी और है जिसको उसे सेटिस्फाई करना होगा, कम्यूटेटिविटी। यदि ये चार और ये कम्यूटेटिविटी प्रॉपर्टी प्रूफ होती है किसी भी सेट के लिए जिसको आप आ, कोई भी सेट आपने जो लिया उसके लिए यदि ये पांचों प्रॉपर्टीज प्रूफ हो रही, चार ही हो गई, पांचवी हो गई, तो उस सेट को आप क्या कहने लग जाएंगे, अबेलियन ग्रुप। कहने का मतलब ये, इसके लिए भी आप लिखेंगे कि जी वन जो ग्रुप एक्सियम है पहला वाला कौन सा, क्लोजर एक्सियम, बिल्कुल हाँ ये सेटिस्फाई करना ही चाहिए क्लोजर एक्सियम। तो क्लोजर एक्सियम में आप समझ गए होंगे क्लोजर एक्सियम में क्या होता है कि कोई भी दो एलिमेंट लो किसके, जी के, तो आपको ये बताता है क्लोजर एक्सियम कि जब आप वो बाइनरी ऑपरेशन लगाओगे ए ऑपरेशन बी, तो वो भी किस में मिलेगा, जो रिजल्ट होगा वो भी जी में होगा। दूसरा जब आप लगाओगे जी टू, जिसको हमने क्या कहा था, एसोसिएटिविटी, एसोसिएटिविटी। तो एसोसिएटिविटी जो एक्सियम है, इसमें आपको क्या समझ में आया कि कोई भी, कोई भी तीन एलिमेंट लो उस सेट के जिसको आप प्रूव करना चाह रहे हो अबेलियन ग्रुप, तो जैसे ही आप तीन एलिमेंट लोगे तो ये एसोसिएटिविटी आपको क्या समझाती है कि पहले किन्हीं भी दो को ले लो, है ना, या तो आगे से दो को लो या तो पीछे से दो को लो, जब आप ऑपरेट करोगे उसके बाद बचे हुए को ऑपरेट करोगे तो दोनों का आंसर दोनों साइड से सेम आएगा। यानी कि जब आप A operation B operation C पहले कर लो, उसके बाद ए को ऑपरेट करो, और वहीं पे आप पहले ए और बी को पहले ऑपरेट करो उसके बाद सी को ऑपरेट करो, बात सेम आएगी। जी थ्री हमने जो देखा है ना, ये हम किसके लिए पढ़ रहे हैं, अबेलियन ग्रुप के लिए पढ़ रहे हैं। तो अबेलियन ग्रुप के लिए पहली प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होनी चाहिए, दूसरी भी होनी चाहिए, तीसरी भी होनी चाहिए, है ना। तो तीसरी कौन सी है आपकी, existence of, existence of identity, कि उसमें क्या होना चाहिए, एक आइडेंटिटी एलिमेंट होना चाहिए। तो हम क्या लिखेंगे कि देयर एग्जिस्ट एन एलिमेंट, है ना, सबके लिए बिल्कुल same element E in G, G में एक ऐसा एलिमेंट होना चाहिए सच that कि आप उस जी के किसी भी एलिमेंट को जब इस आइडेंटिटी के साथ ऑपरेट करोगे, चाहे लेफ्ट साइड से करो या फिर चाहे राइट साइड से करो, आंसर बदले में वही एलिमेंट आएगा। तो आप क्या कहोगे कि भैया इसीलिए जो ई होगा वो क्या कहलाएगा आपके लिए, आइडेंटिटी एलिमेंट होगा, तभी क्या कहलाएगा वो, आइडेंटिटी एलिमेंट। अगला जो आपका था जी फोर, जी फोर आपसे क्या कहता था, existence of inverse, existence of inverse, यानी कि उस सेट में जो भी एलिमेंट है उन सब के इनवर्स भी मौजूद होने चाहिए। यानी कि for every A in G there is A inverse in G such that, such that के लिए एस टी लिख दिया कि जब आप इन दोनों को ऑपरेट करोगे ए और उसके इनवर्स को, तो जाहिर सी बात है क्या आएगा, आइडेंटिटी। लेकिन वो आइडेंटिटी देखिए दो तरीके की आइडेंटिटी होती है, एक एडिटिव आइडेंटिटी होती है, है ना, और एक मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी होती है। ये डिपेंड करेगा कि आपने ऑपरेशन कौन सा लिया है। यदि आपने पॉजिटिव लिया, प्लस लिया, एडिशन लिया है, तो जो आपकी आइडेंटिटी एलिमेंट होगा वो जीरो होगा, क्योंकि जीरो को किसी भी नंबर के साथ ऐड करोगे बदले में वो नंबर आ जाएगा। यदि आपने बाइनरी ऑपरेशन मल्टीप्लिकेशन वाला लिया है तो एडिटिव आइडेंटिटी नहीं लगेगी, अब अब कौन सी लगेगी, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, जिसको हम क्या कहते हैं, वन, क्योंकि अब वन को किसी के भी साथ मल्टीप्लाई करोगे तो जो आंसर आएगा वो वही आएगा जो आपने चुना था, है ना। अच्छा, ये अबेलियन ग्रुप के लिए ये चार तो होनी कंपलसरी है ही है, है ना, ग्रुप चार एग्जाम्स तो प्रूफ होने चाहिए। साथ में उसको और क्या प्रूफ करना पड़ेगा, पांचवी प्रॉपर्टी, यहाँ पे हम उसका नाम लिख देते हैं जी फाइव। जी फाइव को हम क्या बोलेंगे, कम्यूटेटिविटी।
कम्यूटेटिविटी एक्सियम। तो इसमें क्या रहेगा कि आपने ए और बी दो एलिमेंट लिए हैं, तो आप अच्छे जानते हैं कि पहले आप ए और बी को ऑपरेट करो या फिर बी को ए में ऑपरेट करो, बात बराबर ही आएगी। यही बस कहलाती है कम्यूटेटिविटी। तो यदि कोई भी, कोई भी एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर यदि इन पांच एक्सियम्स को प्रूफ करता है या इन पांच पोस्टुलेट्स को प्रूफ करता है, इन पांच प्रॉपर्टीज को प्रूफ करता है, तो वो पर्टिकुलर एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर क्या बन जाता है, एक अबेलियन ग्रुप बन जाता है, है ना। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स हैं जो अबेलियन ग्रुप फॉलो करते हैं। अबेलियन ग्रुप और भी एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं, चलिए यहीं पे, कि अबेलियन ग्रुप पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है। तो ग्रुप मेरे ख्याल से अपना हो गया कि ग्रुप क्या होता है आप समझ गए, अबेलियन ग्रुप क्या होता है समझ गए हैं। अच्छा एक बात और, आपन ने देखा ये कम्यूटेटिव ग्रुप क्या होता है ये भी लिख के रखा है। तो देखिए हमने इसमें कौन सी प्रॉपर्टी ऐड करी है, कम्यूटेटिविटी। तो जी हाँ, अबेलियन ग्रुप का ही दूसरा नाम क्या होता है, कम्यूटेटिव ग्रुप, ठीक है ना। ये बात याद रखिएगा कि इसी का दूसरा नाम क्या होता है, कम्यूटेटिव ग्रुप। तो देखिए ये भी हो गया। जी हाँ, अबेलियन ग्रुप का ही दूसरा नाम क्या होता है, कम्यूटेटिव ग्रुप होता है। इस बात को प्लीज ध्यान रखें, दो दो नामों से कभी कभी कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि देखो CSIR की तैयारी कर रहे हो तो इतना पता होना चाहिए। वो लोग कभी कम्यूटेटिव बोल देंगे, कभी अबेलियन बोल देंगे, तो आपको पता होना चाहिए डिफरेंस क्या, दोनों अलग नहीं एक ही हैं, दोनों के नाम अलग अलग हैं। कम्यूटेटिव इसलिए बुलाया जाता है क्योंकि इसमें अलग से एक कंडीशन, एक अलग से प्रॉपर्टी प्रूफ करी जा रही, कौन सी, कम्यूटेटिविटी वाली, ठीक है ना। तो ये हो गया आपका, देखो ग्रुप भी हो गया, अबेलियन ग्रुप हो गया, कम्यूटेटिविटी हो गया। अब ये बचा मॉड्यूल। सर इसको ही बता दो, क्या ये इसमें होता है? बिल्कुल इसमें होता है। तो देखिए कैसे कि an abelian group, an abelian group, पहली बात है ना, an abelian group under the, under the operation, वो अबेलियन ग्रुप किस रूप से बना होगा, किस ऑपरेशन के जरिए बना होगा, अंडर दी ऑपरेशन एडिशन। कोई भी ऐसा ग्रुप जिसको आपने बाइनरी ऑपरेशन कौन सा लेके रखा है, एडिशन वाला, और उसको आपने क्या प्रूफ कर दिया कि वो कैसा ग्रुप है, abelian group, is called module, is called module. जी हाँ, यानी कि यदि जी एक अबेलियन ग्रुप प्रूफ हो चुका है उस बाइनरी ऑपरेशन के लिए, तो यहाँ पे जो बाइनरी ऑपरेशन असल में कौन सा वाला होगा, प्लस वाला। तो ये जो जी प्लस होगा, है ना, याद रखिएगा क्या होना चाहिए, एक अबेलियन ग्रुप होना चाहिए प्लस के ऑपरेशन के साथ। तो ये जो अबेलियन ग्रुप होगा इसी को हम क्या बोलने लग जाते हैं, मॉड्यूल बोलने लग जाते हैं। याद रखिएगा कोई भी ऐसा पर्टिकुलर सेट है ना जो कि बाइनरी ऑपरेशन जिसमें कौन सा लेके चल रहे होंगे हम, एडिशन वाला, यदि एडिशन के रिस्पेक्ट में दिया हुआ सेट, लिया हुआ सेट आपका अबेलियन ग्रुप प्रूफ होता है, तो ऐसी सिचुएशन में हम उसे क्या बुलाते हैं, मॉड्यूल। CSIR के टॉपिक में है मॉड्यूल, उसको भी हमें पढ़ना है, इसलिए मैंने यहीं पे आपको बता दिया कि मॉड्यूल भी क्या होता है। अगली चीज हमें देखनी है कि ग्रुपॉइड क्या होता है। क्या सर इसी से रिलेटेड है? बिल्कुल इसी से रिलेटेड है। पहले तो ये मिटा देते हैं, है ना, पढ़ते जाइए, देख लीजिए ग्रुप क्या होता है। ग्रुप होने के लिए उसको चार एग्जाम्स प्रूव करने पड़ते हैं। कौन कौन सा, एक तो क्लोजर एक्सियम, दूसरा एसोसिएटिविटी, तीसरा एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी और चौथा आपका एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स। उसी बाद फिर आपने क्या देखा कि अबेलियन ग्रुप क्या होता है, तो अबेलियन ग्रुप होने के लिए उसको पांच प्रॉपर्टीज प्रूव करनी पड़ती है। एक कौन सी प्रॉपर्टी जुड़ जाती है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जुड़ जाती है, इसीलिए अबेलियन ग्रुप का ही दूसरा नाम क्या है, कम्यूटेटिव ग्रुप भी कहलाता है। और यदि अबेलियन ग्रुप, क्योंकि देखिए अबेलियन ग्रुप यहाँ पे कोई सा भी हो सकता है, वो तो बाइनरी ऑपरेशन आप चाहे मल्टीप्लीकेशन लो, चाहे आप स्टार लो, चाहे आप सब्ट्रैक्शन लो, आपने उसको अबेलियन ग्रुप प्रूफ कर दिया, ठीक। लेकिन एक स्पेशल केस सिर्फ एडिशन के रिस्पेक्ट वाला, यदि आपने उस सेट में प्लस ऑपरेशन को लेके उस पर्टिकुलर सेट को अबेलियन ग्रुप प्रूफ किया है, तो ऐसी सिचुएशन में आप उसको क्या बोल सकते हो, मॉड्यूल बोल सकते हो। यदि यहाँ पे डॉट होगा, यदि यहाँ पे डॉट होगा तब वो मॉड्यूल नहीं कहलाएगा, यदि यहाँ पे स्टार होगा तो भी वो मॉड्यूल नहीं कहलाएगा। केवल उस पर्टिकुलर सेट के साथ बाइनरी ऑपरेशन कौन सा डिफाइंड होना चाहिए, एडिशन होना चाहिए, और वो अबेलियन ग्रुप प्रूफ हो जाना चाहिए, तब आप उसको क्या बोलोगे, मॉड्यूल बोलोगे। अगली हमारी डेफिनेशन आती है कौन सी, ग्रुपॉइड। तो देखिए ग्रुपॉइड क्या होता है, तो मैं यहां पे लिख दे रहा हूं an algebraic structure, an algebraic structure G O, है ना, जहां पे जी कोई भी एक सेट है और ओ एक ऑपरेशन है, is said to be groupoid if O satisfies, O यानी कौन सा, ये वाला O, binary operation, if binary operation यहां पे लिख देता हूं मैं, if binary operation O satisfies the closure axiom, यदि वो किसे सेटिस्फाई करता है, क्लोजर एक्सियम को। जी हाँ, यानी कि आप बोल सकते हो कि for all A B in G this implies A operation B is also in G, यानी कि कोई भी ऐसा सेट जिसको आप ग्रुपॉइड बोलना चाहते हैं तो सिर्फ आपको एक ही ग्रुप एक्सियम को प्रूफ कराने की जरूरत है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जी वन बोलते हैं, ग्रुप एक्सियम वन। और इस ग्रुप एक्सियम का नाम क्या है, क्लोजर एक्सियम, अब भी हमने पीछे देखा। तो यदि आप सिर्फ वो आपका सेट भली बाकी प्रॉपर्टीज प्रूफ कर रहे हो, उससे लेना देना नहीं, उसको एक प्रॉपर्टी पहली वाली सेटिस्फाई यदि वो कर रहा है तो वो अपने आप में किसमें बदल जाएगा, ग्रुपॉइड में बदल जाएगा। उसको क्या नाम मिल जाएगा उसके एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर को, कि भैया वो दिया हुआ एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर ग्रुपॉइड होगा। यदि वो किस एक्सियम को प्रूफ करता है, किस एक्सियम को होल्ड करता है, क्लोजर एक्सियम को। अच्छा, अब आप बोलेंगे सर बाइनरी अलजेब्रा सेट बता दीजिए, तो देखिए भैया आपको यहाँ पे मैं बताना चाहता हूं कि groupoid is equals to होता है बाइनरी एल्जेब्रा सेट। इसी का दूसरा नाम होता है, ग्रुपॉइड का ही दूसरा नाम होता है बाइनरी अलजेब्रा सेट। अच्छा, अब आप बोलेंगे कि क्वासी ग्रुप क्या होता है, तो जी हाँ, ग्रुपॉइड का तीसरा <laughs> नाम होता है कौन सा, क्वासी ग्रुप। यानी कि ये तीनों एक ही हैं, अलग अलग कंडीशंस से बुलाया जाता है इन्हें, अलग अलग जगह नाम यूज करते रहते हैं अलग अलग, हालांकि तीनों एक हैं। कोई भी ऐसा सेट जो कि क्लोजर एक्सियम को फॉलो करता है उसको आप ग्रुपॉइड भी बोल सकते हो, आप उसको बाइनरी अलजेब्रा भी बोल सकते हो। क्यों? क्योंकि देखिए सिर्फ बाइनरी अलजेब्रा वाला तो प्रूफ कर रहा है, बाइनरी अलजेब्रा आप समझ रहे होंगे, यानी कि सिर्फ बाइनरी ऑपरेशंस को फॉलो कर रहा है, वो बाकी रूल्स को नहीं मान रहा है कि कम्यूटेटिव है कि नहीं, एसोसिएटिव है कि नहीं, वो इनको नहीं मान रहा है, वो सिर्फ बाइनरी ऑपरेशन वाले रूल को फॉलो कर रहा है। और ये बाइनरी ऑपरेशन की डेफिनेशन होती है, अभी हमने पीछे देखा क्लोजर एक्सियम असल में क्या है, एक बाइनरी ऑपरेशन ही तो है। ये बाइनरी ऑपरेशन का स्टैंडर्ड फॉर्म है, हमने फर्स्ट लेक्चर में भी देख के रखा है, जिसने नहीं देखा वो देख लीजिएगा। तो ये ग्रुपॉइड, बाइनरी अलजेब्रा और क्वासी ग्रुप एक ही बात होती है, यानी कि ग्रुपॉइड, बाइनरी अलजेब्रा सेट, ये तीनों एक ही चीज है। यहाँ पे कम्यूटेटिविटी, अबेलियन ग्रुप, ये तीनों, सॉरी ये दोनों एक ही चीज है। मॉड्यूल तो सिर्फ जब आपका जो ग्रुप होगा अबेलियन होगा, किस किस ऑपरेशन के रिस्पेक्ट में, एडिशन वाले रिस्पेक्ट में, तब आप उसको क्या बोलने लग जाओगे, मॉड्यूल। हालांकि वो है तो वो भी अबेलियन ग्रुप, ठीक है ना। अगला, अगला हमें देखना है सेमी ग्रुप क्या है ना, तो ये मिटा देते हैं। होप सो आप लोग स्क्रीनशॉट लेते जाया करिए, है ना, कॉपी पेन लेके बैठिए, क्योंकि मैथ्स यदि आपको पढ़ना है तो आपके पास ये सारी चीजें होनी चाहिए। कौन कौन सी? सिर्फ दो ही तो चीजें होनी चाहिए, एक पेन और आपके पास एक कॉपी। तो देखिए अगली हमारी जो डेफिनेशन है वो कौन सी है, सेमी ग्रुप। सेमी ग्रुप, तो सेमी ग्रुप का ही दूसरा नाम क्या है, डेमी ग्रुप। इसी को डेमी ग्रुप भी कहा जाता है। जी हाँ, सेमी और डेमी दोनों क्या हैं आपस में एक जैसे ही हैं, दोनों के नाम अलग-अलग बुलाए जाते हैं, एक ही चीज है, दोनों एक ही चीज है। तो याद रखिएगा सेमी ग्रुप और डेमी ग्रुप। तो इसके लिए डेफिनेशन लिख लेते हैं कि an algebraic, an algebraic structure GO is said to be semi group, is said to be semi, uh, semi group or demi group if binary operation O, याद रखना वही, ये सारी कंडीशंस आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी, तो कौन सा बाइनरी ऑपरेशन लिया है उसके बेसिस पे ही डिसाइड हो पाएगा कि वो ग्रुप प्रूफ होता है कि नहीं, अबेलियन ग्रुप प्रूफ होता है कि नहीं। ये ऑपरेशन डिसाइड करेगा, वो सेट डिसाइड नहीं करेगा। उस सेट में तो एलिमेंट्स आपने लिए हैं, अब उस सेट के एलिमेंट्स में वो जो बाइनरी ऑपरेशन आप लगाओगे वो बताएगा कि वो कम्यूटेटिव वाला लॉ को होल्ड कर रहा है कि नहीं। यदि होल्ड कर रहा है तो वो अबेलियन तक पहुंच जाएगा, अबेलियन प्रूफ हो जाएगा। यदि वो सिर्फ चार को प्रूफ कर पा रहा है, चार को होल्ड कर पा रहा है तो ग्रुप में बदल जाएगा। यदि वो सिर्फ एक को होल्ड कर पा रहा है तो ग्रुपॉइड बाइनरी अलजेब्रा या क्वासी ग्रुप कहलाएगा। यहां पे है ना, if binary operation O satisfies G one and G two, यानी कि group axiom one and group axiom two, यदि वो इन दोनों को होल्ड कर पा रहा है तो आप ऐसों को क्या कहेंगे कि वो क्या है, सेमी ग्रुप या फिर डेमी ग्रुप कहेंगे। तो जी वन आप जानते हैं कौन सा, क्लोजर एक्सियम, क्लोजर एक्सियम अच्छे से याद हो गया होगा मेरे ख्याल से कि कोई भी दो एलिमेंट उस पर्टिकुलर सेट से यदि हम लेते हैं तो क्लोजर एक्सियम क्या कहते हैं कि भैया आपने जो बाइनरी ऑपरेशन लिया है आप इन दोनों एलिमेंट्स में ऑपरेट करोगे, जो रिजल्ट आएगा वो भी उसी सेट से डिजर्व करेगा, उसी सेट में ही होगा। दूसरा आपका क्या है, जी टू, जी टू यानी कि एसोसिएटिविटी, एसोसिएटिविटी एक्सियम। तो एसोसिएटिविटी एक्सियम में हम कितने एलिमेंट लेते हैं, तीन एलिमेंट, कि ए बी एंड सी, ये तीनों किससे ले लिए हैं, जी से। तो पहले आप किन्हीं भी दो को ए बी सी लिख दिया, यहाँ भी ए बी सी लिख दिया, तो पहले आप चाहो तो बी और सी को ऑपरेट करो, उसके बाद ए को ऑपरेट करो, या फिर पहले आप ए और बी को ऑपरेट करो उसके बाद सी को ऑपरेट करो, क्या आएगी बात, सेम आएगी, बिल्कुल बराबर आएगी, आनी चाहिए, मतलब आएगी नहीं, आनी चाहिए। यदि आ गई तब आप बोलोगे कि हाँ एसोसिएटिव लॉ होल्ड कर रहा है आपका लिया हुआ बाइनरी ऑपरेशन। तो जिसने जी वन और जी टू, जिस सेट ने भी जी वन और जी टू को होल्ड कर लिया उस सेट को हम क्या बोलते हैं, या तो सेमी ग्रुप बोलते हैं या तो हम उसको डेमी ग्रुप बोलते हैं। अगली लास्ट डेफिनेशन हमारी बची हुई है मोनॉइड। तो देखिए ये भी यहाँ पे लिख लेते हैं कि मोनॉइड क्या होता है। तो मोनॉइड बिल्कुल ऐसा ही आएगा कि एक ऐसा algebraic structure, an algebraic structure G O. अच्छा मोनॉइड है ना, तो इसको डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में बहुत यूज किया जाता है। डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में इसको वहां पे एम ओ भी लिखा जाता है ना, ऑपरेशन आप कोई सा भी लिख लीजिए, और एम से दर्शाया जाता है, मोनॉइड है ना, एम फॉर मोनॉइड। तो एन एल्जेब्रिक स्ट्रक्चर जीओ या M O is said to be monoid. अब सबको समझ में आ गया होगा कि अब सर क्या लिखने वाले हैं। जी हाँ बिल्कुल अच्छी बात है। Said to be monoid if binary operation O, जो भी आप ले रहे हैं binary operation, if binary operation O satisfies three group axioms, three group axioms, लेकिन ये नहीं कि कोई से भी तीन, तीन कौन से वाले, एक जी वन वाला, एक जी टू वाला और एक जी थ्री वाला। तो जी वन हमारा कौन सा था, जी वन था हमारा closure axiom, closure axiom. Closure axiom में हमने क्या कहा था कि आप उस पर्टिकुलर सेट से कोई भी दो एलिमेंट्स लीजिए तो क्लोजर एक्सियम आपको बताएगा कि जब आप वो वाला बाइनरी ऑपरेशन लगाओगे जो आपने सेट में डिफाइन किया है तो इन दोनों को ऑपरेट करने पे जो रिजल्ट आएगा वो भी उसी सेट का होगा। दूसरा आपने बात किया जी टू, जिसको एसोसिएटिविटी कहा जाता है, एसोसिएटिविटी। तो एसोसिएटिविटी एक्सियम में हम कितने एलिमेंट्स लेंगे, उसी सेट के तीन एलिमेंट्स लेंगे, ए बी और सी। और अब यहाँ पे क्या रूल होता है कि जब आप ए बी सी, है ना, दोनों साइड लिख दे रहा हूँ, तो पहले आप ए और बी को या बी और सी को पहले ऑपरेट कर लो, उसके बाद ए को ऑपरेट करो, या फिर पहले आप ए और बी को ऑपरेट करो उसके बाद सी को ऑपरेट करो, बात बराबर आएगी, सेम आएगी। कहने का मतलब ये कि सर ये आप जब से लिख रहे हैं क्या है, अरे आपने मान लीजिए सेट ऑफ, अ, नेचुरल नंबर ले लिया, ठीक है ना, सेट ऑफ नेचुरल नंबर ले लिया है या फिर सेट ऑफ होल नंबर ले लिया है, मान लीजिए होल नंबर्स का सेट लिया है, तो वहां पे क्या होगा जीरो वन टू थ्री। तो देखिए ना, यदि आप यहाँ पे ले लेते हैं मान लीजिए वन टू और थ्री, यहाँ पे भी ले लेते हैं वन टू और थ्री, एडिशन आपने लेके रखा है बाइनरी ऑपरेशन को, ठीक। अब जाहिर सी बात है आप जानते हैं कि पहले टू और थ्री को ऐड करो या फिर पहले वन और टू को ऐड करो, तो टू प्लस थ्री कितना हो जाएगा फाइव, और प्लस वन यानी कि सिक्स आएगा। ये देखिए वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, और ये प्लस वाला थ्री तो सिक्स। तो ये बात हो रही है कि आप पहले किन्हीं भी दो को ऑपरेट करो, बाद में पहले वाले को ऑपरेट करो या बाद में बचे हुए को ऑपरेट करो, जो आंसर आएगा वो दोनों साइड से सेम आएगा। यदि ऐसा होल्ड करता है, है ना, तो जी वन होल्ड कर रहा है, जी टू होल्ड कर रहा है, तो वो क्या कहलाएगा, वो तो सिर्फ बाइनरी अलजेब्रा, क्वासी ग्रुप या फिर ग्रुपॉइड कहलाएगा, है ना, semi group demi, sorry semi group या फिर डेमी ग्रुप कहलाएगा। और यदि सिर्फ जी वन होल्ड कर रहा है तो वो बाइनरी अलजेब्रा या फिर ग्रुपॉइड या फिर क्वासी ग्रुप कहलाएगा। यदि वो चारों होल्ड कर रहा है तो वो ग्रुप कहलाएगा, यदि वो पांचों होल्ड कर रहा है तो अबेलियन ग्रुप या फिर कम्यूटेटिव ग्रुप कहलाएगा। यदि अबेलियन ग्रुप है साथ में, और अबेलियन ग्रुप किसके रिस्पेक्ट में, किस बाइनरी ऑपरेशन के रिले-, रिलेशन में डिफाइन हुआ है, एडिशन, तो वो क्या कहलाएगा, मॉड्यूल कहलाएगा, है ना। अब हम बात कर रहे थे मोनॉइड की, तो मोनॉइड में हमें तीन ग्रुप एग्जाम लेने हैं, तो जी वन ले लिया, जी टू ले लिया और आखिरी बचा हुआ जी थ्री। जी थ्री क्या था आपका, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, यानी कि उस सेट में आइडेंटिटी एलिमेंट मौजूद होना चाहिए, एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, ठीक। तो एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी क्या कहता है कि there exist an element small e in G such that, कि जैसे ही आप उस ग्रुप के किसी भी एलिमेंट के साथ उसको ऑपरेट कराओगे, चाहे लेफ्ट से कराओ चाहे राइट से कराओ, जो आंसर आएगा वो बदले में एलिमेंट ही आएगा, उसी सेट का वो एलिमेंट रहेगा ही रहेगा, ये नहीं कि एलिमेंट ही बदल जाएगा, ठीक है ना। तो जो जी वन, जी टू और जी थ्री जो भी सेट इसको होल्ड करता है उसको ही हम क्या कहते हैं, मोनॉइड कहते हैं। तो देखिए एक मैं आपको छोटे से डायग्राम के जरिए इसको बात को समझा दूं तो मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा, है ना। इन बातों को ध्यान रखें, ये बातें बहुत मायने रखती कि कौन क्या है कैसा है। बड़ा कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने बोला कि आज कंफ्यूजन दूर कर दिया जाए आपका। तो देखिए आपने जी वन लिया, जी टू लिया, जी थ्री लिया, जी फोर लिया और जी फाइव लिया, ठीक। जी वन आपका था कौन सा, क्लोजर एक्सियम, ठीक। जी टू आपका था एसोसिएटिविटी, जी थ्री आपका था एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, जी फोर आपका था एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, और जी फाइव आपका था कम्यूटेटिविटी। ठीक, यदि कोई भी सेट सिर्फ जी वन को सेटिस्फाई करता है तो उस सेट का नाम क्या होता है, हमने देखा है क्या होता है उसका नाम, या तो आप उसको ग्रुपॉइड बोलोगे, ठीक, या फिर आप उसको क्या बोल सकते हो, यहाँ पे स्लैश मार देते हैं, या तो आप उसको बाइनरी एल्जेब्रा सेट बोल सकते हो, ठीक, या फिर आप उसको क्या बोल सकते हो, क्वासी ग्रुप बोल सकते हो। ठीक, उसी तरीके से यदि आपका कोई सेट इन दोनों को लेके चलता है, इन दोनों को होल्ड करता है, ऐसे में आप उसको क्या कहोगे, यहां पे अलग कलर से लिख देते हैं, यही वाला सेमी ग्रुप कहोगे या फिर डेमी ग्रुप कहोगे, है ना, और डेमी ग्रुप कहोगे। यदि आपका जो सेट है वो इन तीनों को होल्ड करता है, इन तीनों को होल्ड करता है, ऐसे में आप उसे क्या कहोगे, मोनॉइड कहोगे। ठीक, यदि वो इन चारों को होल्ड करता है, इन चारों को होल्ड करता है, तो आप उसे ग्रुप कहोगे। और एट लास्ट यदि वो इन पांचों को होल्ड करता है, पांचों के पांचों को, तो आप उसे अबेलियन ग्रुप कहोगे या फिर कम्यूटेटिव ग्रुप कहोगे। होप सो आपको समझ में आया होगा कि ये बात क्या हो रही है, कि कौन, यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि जो ग्रुप है वो किसके सबसेट हो सकते हैं, अबेलियन ग्रुप के, लेकिन अबेलियन ग्रुप है ना, तो ये मेरे ख्याल से आप समझ गए होंगे। एक सेट और सबसेट के फॉर्म में मैं आपको ये बताना चाहता था कि कौन किसका सेट है, तो ये इसका कौन सुपर सेट है कौन सबसेट है मेरे ख्याल से डायग्राम में समझ में आ रहा होगा, कौन बड़ा है और कौन छोटा है ये भी आपको समझ में आ रहा होगा। तो जो सबसे छोटे वाले वो कौन से होते हैं, ग्रुपॉइड, यानी कि उन्हें बाइनरी अलजेब्रा सेट बोलो या क्वासी ग्रुप बोलो। उनसे बड़े होते हैं सेमी ग्रुप या फिर डेमी ग्रुप, उनसे बड़े होते हैं मोनॉइड, ज्यादातर डिस्क्रीट में इसका यूज होता है। उससे बड़े होते हैं आपके ग्रुप, और ग्रुप से बड़े होते हैं अबेलियन ग्रुप या फिर कम्यूटेटिव ग्रुप। उसमें भी इसमें जो स्पेशल केस था, स्पेशल केस, स्पेशल केस क्या कि यदि वो आपका अबेलियन ग्रुप तो है ही है, है ना, एजी लिख दे रहा हूं, अबेलियन ग्रुप तो है ही है, लेकिन किसके रिस्पेक्ट में है वो, एडिशन के रिस्पेक्ट में, तब वो आपका क्या कहलाएगा, मॉड्यूल कहलाएगा। यानी कि एक ऐसा अबेलियन ग्रुप जो कि बाइनरी ऑपरेशन एडिशन लेके चल रहा है और अबेलियन ग्रुप प्रूफ हो चुका है, आप उसको क्या बोल सकते हो, मॉड्यूल बोल सकते हो।
मेरे ख्याल से इतना समझ में आया होगा। सबसे बड़ा सेट अबेलियन ग्रुप है, तो इसका जो एग्जाम्पल है वो अभी ले लेते हैं ना, बाकी आप लोग करते रहिएगा। जैसे मैं बोलूं आपका set of integers, set of integers plus के रिस्पेक्ट में, है ना, या फिर set of rational numbers plus के रिस्पेक्ट में, या फिर set of real numbers plus binary operation के रिस्पेक्ट में, ये तीनों ही इनफाइनाइट अबेलियन ग्रुप हैं। ये तीनों ही क्या है, infinite abelian group. Abelian group के बहुत क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं अबेलियन ग्रुप के, और साथ में फिर मॉड्यूल के। तो ये तीनों ही, अच्छा ये फील्ड भी बना देते हैं, है ना, इंटीजर्स फील्ड भी बना देता है ना, रैशनल नंबर फील्ड बनाता है, रियल नंबर्स की फील्ड बनती है, रिंग से फील्ड बनती है। तो ये सारी बातें अपन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। होप्स तो आपको इतनी बात समझ में आ रही है कि कौन क्या कैसा है, है ना। यानी कि यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा हूँ, इनफाइनाइट अबेलियन, यानी कि आप किन्हीं भी, किन्हीं भी इंटीजर्स को लो, ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, जो भी कर रहे हो आप, तो है ना, हमें सॉरी मतलब ऐड करना है तो एडिशन कर रहे हो, तो वो ये पांचों की पांचों प्रॉपर्टीज को क्या करते हैं, होल्ड करते हैं। यानी कि आप दो इंटीजर्स को इधर ऐड करो, कम्यूटेटिव वाले लॉ से होल्ड करो, कोई भी दो इंटीजर ले लो। बोले सर ऐसा नहीं, साइन चेंज नहीं हो जाएगा, बिल्कुल नहीं होगा। मान लीजिए आपने दो नंबर ले लिए, एक आपने माइनस टू ले लिया है और आपने थ्री ले लिया है, ठीक। यहाँ पे भी आप वही करोगे, थ्री ले लिया और माइनस टू, ऑर्डर चेंज कर दिया। अब आपको देखना ही बराबर आएगा कि नहीं आएगा, यार हर कोई जानता है बराबर आएगा। यदि आप क्या लेके चल रहे हो, प्लस लेके चल रहे हो, मैं यहाँ पे प्लस लिख दे रहा हूँ, गोला जानबूझ के बनाया ताकि दिखे आपको। तो माइनस टू प्लस थ्री अच्छे जानते हो कितना आ जाएगा, वन। यहाँ पे भी देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, थ्री माइनस टू कितना बचेगा, वन। तो याद रखिएगा इंटीजर सेट में यदि आप लोगे तो इंटीजर्स का जो सेट है वो एक इनफाइनाइट अबेलियन ग्रुप प्रूफ होता है। उसी तरीके से रैशनल नंबर को भी आप करके देखिएगा, ये इनफाइनाइट अबेलियन ग्रुप है। उसी तरीके से जो रियल नंबर का सेट है ये भी कैसा एक इनफाइनाइट अबेलियन ग्रुप है। अच्छा, नेक्स्ट लेक्चर यदि आप चाहते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, है ना, ताकि मैं अगले लेक्चर को और अच्छे से ला पाऊँ। अगले लेक्चर में हम देखेंगे बहुत सारी थ्योरम्स जो कि, अ, सी एस आई आर में जिससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, है ना। उनमें बीच में एक यूनिकनेस थ्योरम भी है, वो हम आज नहीं करेंगे वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो हम उसको नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे यूनिकनेस थ्योरम। तो होप्स तो आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, पसंद आया प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.